TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Green party के रहनुमा अनामी पॉल ने अपने अहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। उनका कहना था कि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल दौर था। तमाम वोट कास्ट होने से पहले ही क़यादत छोड़ने का फ़ैसला कर लिया था। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी। मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ तक जा पहुँची। टोरंटो में पाँच से ग्यारह साल के बच्चों को जल्द वैक्सीन की फराहमी शुरू कर दी जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में हमारी हिमायत पर वज़ीर आज़म इमरान खान के शुक्रगुजार हैं। तालिबान तर्जुमान का कहना है कि हमारी तमाम तवज्जो अब मुल्क की तामीर और तरक्की पर होगी। अशरफ गनी ने Facebook पर तालिबान की हिमायत में पोस्ट करके डिलीट कर दी। अमरीकी सेनेटर्स का अफगानिस्तान के लिए निगरानी एहतसाब एक्ट पेश। अफगानिस्तान को गैर इंसानी इमदाद पर पाबंदी आयद करने पर भी गौर किया जाएगा। कानून साजी का मकसद स्टेट डिपार्टमेंट की टास्क फोर्स कायम करना है। फ्रांसीसी सदर को अंडा पड़ गया। अंडा सदर इमानुएल मैक्रोन को लगने के बावजूद टूटा नहीं। सिक्योरिटी पर मामूर अहलकारों ने अंडा फेंकने वाले शख्स को हिरासत में ले लिया। दुनिया भर में कोरोना वायरस से अमवात सैंतालीस लाख इकहत्तर हज़ार हो गई। मुतासर अफराद की तादाद तेईस करोड़ इकतीस लाख बहत्तर हज़ार तक जा पहुँची। बीस करोड़ निन्यानवे लाख तेईस हज़ार आठ सौ तिरसठ कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में कान में फंसे उनतालीस कान कनों को बाहर निकालने की कोशिशें जारी हैं। हुकाम का कहना है कि तांबे की कान में फंसे कान कनों को जल्द बाहर निकाल लिया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में वेल नामी कंपनी से वाबस्ता कान में हादसा पेश आया, जिसमें महसूर उनतालीस कानकुनों को बाहर निकालने की कोशिशें जारी हैं। हुक्काम का कहना है कि ओंटारियो के नवाही इलाके में वाक़ तांबे की कान में फंसे उनतालीस कानकुनों को जल्द बाहर निकाल लिया जाएगा। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि ये कानकुन एक हादसे की वजह से कान में फंस गए थे, जिनसे राब्ता हो गया है और वो सब महफूज हैं। इन कानकुनों को वापस निकालने की कोशिशें की जा रही हैं। हुक्काम के मुताबिक कान से बाहर आने वाले दूसरे रास्ते को बहाल किया जा रहा है और उम्मीद है कि ये कानकुन जल्द बाहर निकाल लिए जाएंगे। रेस्क्यू टीम का कहना है कि ये बात इत्मीनान बख्श है कि तमाम कानकुन बिल्कुल महफूज हैं और उन्हें खाने पीने की अशिया और अद्वियात फराहम की जा रही हैं। कंपनी का कहना है कि ज़ेर ज़मीन एक हज़ार दो सौ अट्ठावन मीटर गहराई में मौजूद इस कान के कुएँ में हादसा होने की वजह से कानकुनों को ऊपर लाने वाली मशीन बंद हो गई, जिसकी वजह से ये वहाँ महसूर हो गए हैं, जबकि उन्हें खुराक और अद्वियात पहुँचा दी गई हैं। ये कान सन 2014 से खुली हुई है, जहाँ 200 कानकुन काम करते हैं।
माहिरीन का कहना है कि दो ज़ेर हिरासत कनेडियंस की वापसी से चीन के साथ कनाडा के ताल्लुकात में सबसे बड़ा तनाज़ा ख़त्म हो सकता है। लिबरल हुकूमत को एक तवील मुद्दती और वाज़ेह हिकमत अमली की ज़रूरत होगी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा और चीन की जानिब से एक दूसरे के शहरियों की रिहाई के बाद माहिरीन ने दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बेहतर होने की उम्मीद का इजहार किया है। माहिरीन का कहना है कि दो ज़ेर हिरासत कैनेडियंस की वापसी से चीन के साथ कनाडा के ताल्लुकात में सबसे बड़ा तनाज़ा ख़त्म हो सकता है। माहिरीन का कहना है कि नई मुंतखब होने वाली लिबरल हुकूमत को फौरी तौर पर बहुत से मसाइल हल करने और फैसले करने हैं। उनमें बिलआखिर ये फैसला करना भी शामिल है कि आया हुआवे कनाडा के 5G network में हिस्सा ले सकता है। Canada Five Eyes intelligence sharing network का वाहिद रुकन है, जिसमें अमरीका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल हैं, जिन्होंने पहले ही कंपनी पर पाबंदी आयद नहीं की है। माहिरीन के मुताबिक चीन और वसी एशिया पैसिफिक दोनों खित्तों के साथ कनाडा के मामलात के लिए एक तवील मुद्दती हिकमत अमली की वाज़ेह ज़रूरत है। माहिरीन का कहना है कि ओटावा को बीजिंग के साथ अपने मामलात में कई दीगर इंतहाई मुश्किल चैलेंजेस का सामना है। उनमें कई फौरी मसाइल शामिल हैं, जैसे चीनी टेलीकॉम की बड़ी कंपनी हुआवे को कनाडा के 5G wireless network में हिस्सा लेने से रोकना, उभरती हुई एशियाई सुपर पावर को शराकतदार, मद्दे मुकाबिल या मुखालिफ समझा जाए। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के वज़ीर मार्क गार्नियो ने इतवार को तस्लीम किया कि माइकल कोवरिग और माइकल स्पेवर की हिरासत कनाडा की जानिब से हुआवे की एग्जीक्यूटिव मेंग वेंजू की गिरफ्तारी दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में रुकावट है। जब तक दोनों माइकल्स हिरासत में थे, चीन के साथ बेहतर ताल्लुकात का कोई रास्ता नहीं था। कोवरिग और स्पेवर को एक हज़ार से ज़ायद दिन चीनी हिरासत में रहने के बाद रिहा किया गया। इसी दिन मैंग को अमरीका से हुक्काम के साथ एक मुआहिदे के नतीजे में कनाडा की हिरासत से रिहा किया गया, जहां उसे धोखा दही के इल्ज़ामात का सामना करना पड़ा था।
ग्रीन पार्टी की रहनुमा अनामी पॉल ने अपने अहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। वो हालिया वफाकी इंतखाबात में शिकस्त के बाद अपनी पार्टी की क़यादत से दस्तबरदार हो रही हैं। गुज़िश्ता इंतखाबात के इख्तिताम के बाद नए पार्टी लीडर की तलाश शुरू हो गई है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
ग्रीन पार्टी की रहनुमा अनामी पॉल ने अपने अहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। वो हालिया वफाकी इंतखाबात में शिकस्त के बाद अपनी पार्टी की क़यादत से दस्तबरदार हो रही हैं। गुज़िश्ता इंतखाबात के इख्तिताम के बाद नई पार्टी लीडर की तलाश शुरू हो गई है। टोरंटो में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पॉल ने कहा कि मैंने सिर्फ अपने आप से पूछा कि क्या ये वो चीज़ है जिसे मैं जारी रखना चाहती हूँ, क्या मैं इन हमलों को बर्दाश्त करने को तैयार हूँ।
जो मैं जानती थी कि आने वाले हैं। क्या सिर्फ इस पार्टी के रहनुमा के तौर पर अपने जमहूरी तौर पर मुंतखब किरदार को पूरा करने के लिए लड़ना और जद्दोजहद जारी रखना है। मेरे पास ऐसा करने की हिम्मत नहीं है। पॉल ने कहा कि वो अब ओहदा छोड़ रही हैं क्योंकि वो क़यादत के झगड़े वाले जायज़े से गुजरना बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये अमल चवालीसवें आम इंतखाबात में पार्टी के नाकिस मुजाहरे के बाद हफ्ते के रोज़ उनकी जगह लेने के ख्वाहिशमंद अरकान ने बाज़ाब्ता तौर पर शुरू किया था। अनामी पॉल, जो कि एक साबिक सिफारतकार हैं, उनको अरकान ने गुज़िश्ता अक्टूबर में छोटी जमात की बाग दौड़ संभालने के लिए मुंतखब किया था और वो एक बड़ी वफाकी सियासी जमात की पहली स्याहफाम मुस्तकिल रहनुमा बन गई थी। पॉल, जो एक निस्बतन एतदाल पसंद थी, ने अपने आप को बुनियाद परस्त और माहौलियाती सोशलिस्ट करार देने वाले मुखालिफ को शिकस्त दी। पॉल ने निज़ामी इम्तियाज़ से निमटने के लिए माहौलियाती तब्दीली और पॉलिसियों पर जारहाना कार्रवाई का वादा किया, लेकिन पॉल को पार्टी झगड़े और इसराइली और फ़लस्तीनी मसाइल पर पार्टी की पॉलिसी पर तनाज़े की वजह से रुकावट का सामना करना पड़ा। पॉल ने कहा कि उन्होंने तमाम वोट कास्ट होने से पहले भी लीडरशिप छोड़ने का सोचा था, क्योंकि रहनुमा के तौर पर उनका अफसोसनाक तजुर्बा रहा है। उन्होंने मजीद कहा, ये आसान नहीं था, ये इंतहाई तकलीफ दे रहा है, कई हवालों से ये मेरी ज़िंदगी का बदतरीन दौर रहा है।
टोरंटो में पाँच से ग्यारह साल तक की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन का जल्द आगाज़ होगा। इस सिलसिले में इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें सत्ताईस हज़ार छः सौ निन्यानवे हो गईं।
Be a first
मुल्क भर में पंद्रह लाख अड़तीस हज़ार दो सौ चवालीस मरीज सेहतयाब हो चुके हैं।
clarity.
ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ इकतालीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार सात सौ चार है। टोरंटो में पाँच से ग्यारह साल तक की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन का जल्द आगाज़ होगा। इस सिलसिले में इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। टोरंटो के महकमा सेहत, कनाडा के महकमा सेहत के हुक्काम ने फाइजर बायोएनटेक और मॉडर्ना स्पाइक वैक्स नामी वैक्सीन को 12 साल तक की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन के लिए मंजूर किया है। टोरंटो में इस उम्र के दो लाख बच्चों को ये वैक्सीन लगाई जाएगी। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख आठ हज़ार चार सौ बासठ है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार तीन सौ छप्पन तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ अड़तीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार छः सौ पैंतालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख चौरासी हज़ार सात सौ अस्सी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार नौ सौ चालीस है।
साबिक अफगान सदर अशरफ गनी ने फेसबुक पर एक पोस्ट में आलमी बरादरी से तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने और साथ देने का मशवरा दिया था, ताहम फौरी तौर पर पोस्ट डिलीट भी कर दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
साबिक अफगान सदर अशरफ गनी ने फेसबुक पर एक पोस्ट में आलमी बरादरी से तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने और साथ देने का मशवरा दिया था, ताहम फौरी तौर पर पोस्ट हज़फ़ भी कर दी। साबिक सदर अशरफ गनी तालिबान के अफगानिस्तान का कंट्रोल हासिल करने के बाद काबुल से फ़रार होकर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए थे और अपने फ़रार होने की वजह खून रेज़ी से बचना बताया था। आज अशरफ गनी के फेसबुक पर एक पोस्ट की गई थी जिसमें उन्होंने आलमी बरादरी से अफगान तालिबान की हिमायत और अफगानिस्तान के मुंजमद असासे बहाल करने की दरख्वास्त की गई थी। इस पोस्ट के कुछ ही देर बाद साबिक सदर अशरफ गनी ने अपने Twitter अकाउंट पर वजाहत की कि उनका Facebook अकाउंट हैक किया गया है और अब इस अकाउंट से होने वाली किसी पोस्ट से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। नायब वज़ीर इत्तलाआत ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में हमारी हुकूमत को दरपेश मुश्किलात को पेश करने और उनका हल आलमी बरादरी के सामने रखने पर वज़ीर आज़म इमरान खान के शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न को इंटरव्यू में तालिबान के तर्जुमान और अबूरी हुकूमत के नायब वज़ीर इत्तलाआत ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमारी हुकूमत की भरपूर हिमायत की और आलमी बरादरी पर तालिबान हुकूमत से ताल्लुकात उस्तवार करने की ज़रूरत पर भी ज़ोर दिया, जिस पर हम वज़ीर आज़म के इंतहाई शुक्रगुजार हैं। एक सवाल के जवाब में तर्जुमान तालिबान ने कहा कि हमारी तमाम तवज्जो अब मुल्क की तामीर व तरक्की पर होगी, किसी से जंग नहीं चाहते, अलबत्ता कोई लड़ाई पर मुसर हुआ तो सख्त जवाब देंगे। पंजशीर में भी लड़ाई ख़त्म हो चुकी है और बेशतर मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और उलमा इकराम हमारे साथ मिल गए हैं।
अमरीकी सेनेटर्स ने अफगानिस्तान से मुतालिक खुसूसी एक्ट पेश कर दिया। अफगानिस्तान में इंसदाद दहशत गर्दी, निगरानी और एहतसाब एक्ट के अनवान से कानून साजी का मकसद स्टेट डिपार्टमेंट की टास्क फोर्स कायम करना है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सेनेटर मार्को रूबियो ने सेनेटर जिम रिश और सेनेट के बीस साथियों के साथ मिलकर अफगानिस्तान के लिए इंसदाद दहशतगर्दी, निगरानी और एहतसाब एक्ट पेश कर दिया। अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी, निगरानी और एहतसाब एक्ट के उन्वान से कानून साजी का मकसद स्टेट डिपार्टमेंट की टास्क फोर्स कायम करना है, जो अफगानिस्तान से अमरीकी शहरियों, कानूनी मुस्तकिल रिहायशियों और खुसूसी तारकीन वतन वीज़ा होल्डर्स के मुसलसल इनखला पर तवज्जो मरकूज़ रखेगी। यह कानून अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी के लिए हिकमत अमली, तालिबान पर दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर पाबंदी लगाने, तालिबान को मुआवनत फराहम करने वाले अफराद और बैरूनी ममालिक के लिए पाबंदियों की इजाज़त देने और अफगानिस्तान को गैर इंसानी इमदाद पर पाबंदी आयद करने पर भी गौर करेगा।
फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन लियोन के एक तिजारती मरकज़ के दौरे पर थे। इस दौरान एक शख्स ने सदर को अंडा दे मारा जो उनकी गर्दन पर जा लगा और उछल कर दूसरी जानिब गिर गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रॉन को तिजारती मरकज़ के दौरे के दौरान एक शख्स ने अंडा दे मारा। आलमी खबर इदारे के मुताबिक फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रॉन लियोन के एक तिजारती मरकज़ के दौरे पर थे। इस दौरान एक शख्स ने सदर को अंडा दे मारा जो उनकी गर्दन पर लगा और उछल कर दूसरी जानिब गिर गया। हैरत अंगेज तौर पर अंडा सदर एमानुएल मैक्रॉन को लगने के बावजूद टूटा नहीं। सदर की सिक्योरिटी पर मामूल अहलकारों ने अंडा फेंकने वाले शख्स को हिरासत में ले लिया, ताहम उसकी शनाख्त ज़ाहिर नहीं की गई। वाज़ेह रहे कि चंद माह कबल भी फ्रांसीसी सदर को एक शख्स ने थप्पड़ भी दे मारा था, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया था।
अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक सात लाख नौ हज़ार एक सौ उन्नीस अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ उनतालीस लाख बयालीस हज़ार तीन सौ पैंतीस हो चुकी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं। इसके मरीजों और इसके बायस अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तेईस करोड़ इकतीस लाख बहत्तर हज़ार दो सौ बाईस तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात सैंतालीस लाख इकहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतालीस हो चुकी हैं, जबकि बीस करोड़ निन्यानवे लाख तेईस हज़ार आठ सौ तिरसठ कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक सात लाख नौ हज़ार एक सौ उन्नीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ उनतालीस लाख बयालीस हज़ार तीन सौ पैंतीस हो चुकी है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ छः हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ छत्तीस लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ इक्यासी मरीज सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील तीसरे नंबर पर है, ताहम ये अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से पाँच लाख चौरानवे हज़ार सात सौ दो हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद दो करोड़ तेरह लाख छियासठ हज़ार तीन सौ पचानवे हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात तिरसठ हज़ार तीन सौ बहत्तर तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस सत्तर लाख छियासठ हज़ार छः सौ अट्ठासी हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख उन्नीस हज़ार छः सौ उनचास हो गई, जबकि इसके कुल केसेस पचपन लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बानवे नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार सात सौ चार रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख छियालीस हज़ार नौ सौ पिचासी तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.